Welcome back to my YouTube channel NURSING 2 NORCET. I hope you all doing well. और आप सबकी preparation for BSc honours nursing entrance exam 2024 अच्छे से चल रही हो। फिफ्टींथ अप्रैल से आपका रिवीजन स्टार्ट था, तो उस रिवीजन में आपको कौन-कौन से चैप्टर कब तक कंप्लीट करने हैं और कैसे कंप्लीट रिवीजन करना है, उसके लिए मैं यानी कि आपकी दीप्ति दी लेकर आ रही हूँ रिवीजन शेड्यूल पूरा अप्रैल से लेके मई से लेके जून के एग्ज़ाम होने तक का शेड्यूल की आपको हर एक वीक में फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो की कौन-कौन से चैप्टर हैं जो पर्टिकुलर डेट, एक डेट फिक्स्ड होगी, उस डेट तक तुम्हारा कंप्लीट हो जाना चाहिए। इस तरह से आपका क्या होगा, आपको एक टारगेट मिलेगा वीकली बेसिस पे, डेली बेसिस पे, और तुम्हें वो चैप्टर कंप्लीट करके उसका टेस्ट देना होगा। तो जिन बच्चों ने अभी तक टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर ली है उनको अलग से कुछ नहीं करना। मैं जो शेड्यूल दूंगी सिर्फ उस शेड्यूल के अकॉर्डिंग जो भी चैप्टर्स आएंगे, आपके जो प्रायोरिटी है टेस्ट की, वो प्रायोरिटी ऐसे है कि जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या जिनकी वेटेज ज़्यादा है उनके टेस्ट पहले होंगे और बाद के जो बाकी के चैप्टर्स हैं उनके धीरे-धीरे बाद में होते जाएंगे। ठीक है, आपको ध्यान क्या रखना है, जिन बच्चों ने पहले से ऑलरेडी टेस्ट सीरीज ले रखी है उनको कुछ नहीं करना, कोई टेस्ट सीरीज कोई एक्स्ट्रा चीज़ ज्वाइन नहीं करनी है। आपको अलग से एक सेक्शन प्रोवाइड किया जाएगा और वहाँ पे हर एक डेट के अकॉर्डिंग आपका 24 आवर्स के लिए एक टेस्ट आपका पब्लिक होगा और आपको वो टेस्ट अटेम्प्ट करना है। टेस्ट अटेम्प्ट करने के 24 आवर्स आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा कि आपने उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में कितना स्कोर किया है। और इस तरह तुम्हें अपने धीरे-धीरे हर एक टेस्ट देने के साथ अपने मार्क्स को इम्प्रूव करते जाना है। और जो मैंने अभी 5 tips for improve your marks करके जो वीडियो बताई थी, जिसमें मैंने तुम्हें टिप्स बताए थे, वही सेम चीज़ फॉलो करके तुम्हें वो सारे टेस्ट अटेम्प्ट करने हैं। जो न्यू बच्चे हैं जिन्होंने अभी तक टेस्ट सीरीज ज्वाइन नहीं की है, ये तुम्हारे पास लास्ट चांस है टेस्ट सीरीज ज्वाइन करने का, क्योंकि अब बहुत कम टाइम मिला है, बचा हुआ है। अगर अब भी तुम टेस्ट की प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो तो तुम्हारा ये एंट्रेंस एग्जाम डेफिनेटली क्लियर नहीं होने वाला है। ठीक है, तो जो बच्चे अभी तक टेस्ट सीरीज नहीं ज्वाइन किया है, NURSING 2 NORCET app या किसी अदर कोचिंग का आपने टेस्ट सीरीज ज्वाइन किया है तो करो, अच्छी बात है। लेकिन आपको ये जो रिवीजन टेस्ट का शेड्यूल है, जो मैं रिवीजन शेड्यूल बता रही हूँ कि हर एक दिन आपको कौन-कौन से चैप्टर हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, जो आपको डेली बेसिस पे कंप्लीट करके उनका टेस्ट देना ही है किसी भी हाल में। ठीक है, और ये जो शेड्यूल होगा बहुत ज़्यादा ही फ्लेक्सिबल होगा, ऐसा नहीं है बिल्कुल ही रिजिड है, उसमें आपको बहुत सारा टाइम दिया जाएगा प्रिपेयर करने के लिए। बीच-बीच में आपके मॉक टेस्ट भी कंडक्ट होंगे, तो मॉक टेस्ट के लिए पूरा आपको एक दिन खाली मिलेगा उस मॉक टेस्ट को देने के लिए।
तो ये जो शेड्यूल है टेस्ट का, रिवीजन टेस्ट शेड्यूल है, ये आपके NURSING 2 NORCETApp पे होगा। हर एक डेट के साथ जो भी सब्जेक्ट्स हैं, सब्जेक्ट्स के जो भी चैप्टर्स हैं, उनके साथ आपका उसी पर्टिकुलर डेट को अपडेट किया जाएगा और आपको विद इन 24 आवर्स उसको टेस्ट को देना है और टेस्ट के बाद आपका रिजल्ट अनाउंस किया जाएगा। वीकली फिफ्टींथ अप्रैल को आपका स्टार्ट हो रहा है, जिसमें मैंने जैसा कि आपको बताया है फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और जीके। यहाँ पे आप देख सकते हो क्लियरली मेंशन किया है मैंने, जीके के भी क्वेश्चंस आपके होंगे, यानी आपका जीके का भी इंक्लूड किया जाएगा, ठीक है। तो जीके का भी आपको करना है और इसके लिए मैंने बोला NURSING 2 NORCET app download करना। तो ये जो टेस्ट शेड्यूल है आपका फिफ्टींथ अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है और फिफ्टींथ अप्रैल से वीकली बेसिस पे आपको एक शेड्यूल दिया जाएगा, उसके अकॉर्डिंग तुम्हें प्रिपेयर करना है और हर एक डे वाइज आपका टेस्ट कंडक्ट होगा। सो ऑल द बेस्ट। ये लास्ट टाइम है, अगर इस टाइम को भी तुमने सीरियसली नहीं लिया तो सच में तुम एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी अपने हाथ से खो दोगे। Bye bye.